सो हेलो एवरीवन, आगे इसको कंटिन्यू करते हैं very short answer type question को। <clears throat> हम लोग इलेवन नंबर को बनाते हैं। A minus B is equal to forty five degree and tan A minus tan B is equal to root three, then tan A into tan B is equal to, तो ये तो उसी पर बनेगा, हमारा इलेवन नंबर है वो हमारा किस पर बनेगा, tan, tan A minus tan B दिया हुआ है, इसका मतलब tan A minus B is equal to, ये जो हम जानते हैं tan A minus B, tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B पे बन जाएगा, पूरी तरह से इसी पर वो बन जाएगा। क्यों? <clears throat> क्योंकि A minus B forty five degree दिया हुआ है, तो A minus B forty five degree दिया, दिया हुआ है, तो ए माइनस बी की जगह अगर हम फोर्टी फाइव डिग्री रखेंगे तो टेन फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा, यानी कि वन हो जाएगा इस साइड। और ए माइनस बी कितना दिया हुआ है, रूट थ्री दिया हुआ है, tan A minus tan B कितना दिया है, root three upon one plus tan A into tan B, यानी कि आगे यहाँ से क्या निकल जाएगा, वन प्लस क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर देंगे तो tan A into tan B is equal to root three, यानी कि हमारा जो पूछ रहा था कि tan A into tan B is equal to क्या आ जाएगा, रूट थ्री माइनस वन, ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा यहाँ पर। सो, यहाँ पर यही चीज देखना था कि ये प्रश्न यही पूछ रहा था, सोच अति करने की कोशिश कर रहा था कि आपको ये फार्मूला रिमेम्बर है कि नहीं, याद है कि नहीं, और अगर याद है तो आपको इसको लगाने आता है कि नहीं, कैसे उसको अप्लाई करते हैं। तो A minus B forty five degree दिया हुआ था, बाकी जो भी वैल्यू ये tan A minus tan B का वैल्यू रूट थ्री दिया हुआ था, मैंने उसको रख दिया, और ये पूछ रहा था टेन इंटू टेन बी, तो रूट थ्री माइनस वन इसका आंसर हो गया। आते हैं ट्वेल्व क्वेश्चन नंबर पे, इसका पीडीएफ telegram channel पे मिल जाएगा, telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Twelve question number, cos A plus sine A is equal to one by two cos A minus sine A दिया हुआ है, और ए जो, जो एंगल ए है वो एक्यूट एंगल है क्योंकि जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री के बीच में दिया हुआ है, तो साइन स्क्वायर ए का वैल्यू पूछ रहा है। ओके, तो एक इक्वेशन दिया हुआ है, यानी इक्वेशन हमें क्या दिया हुआ है, cos A plus sine A लिख ही देता हूँ, is equal to one by two, ये दिया हुआ है ना, cos A minus sine A दिया हुआ है, ठीक है, ये दिया हुआ है। <clears throat> तो एक काम करते हैं, इस क्रॉस मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बच जाएगा हमारा एल एच एस में, two cos A minus sine A into cos A plus sine A, यानी कि हमारा वो फॉर्मूला लग जाएगा A plus B into A minus B is equal to क्या होता है, A square minus B square होता है। तो यानी कि cos square A minus sine square A, तो यानी हम मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ two times cos square A minus sine square A हो जाएगा, हो जाएगा ना। मैं क्रॉस नीचे वन भी तो है ना, तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, पता है ना क्रॉस मल्टीप्लीकेशन लीनियर इक्वेशन में पढ़ा होगा, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, यही होगा ना।
आ रही बात समझ में? मैंने क्रॉस मल्टीप्लाई किया और इस फॉर्मूला को लगाया पॉलिनोमियल्स का। तो यहाँ से एक चीज और देखो, देखो किस तरह से ये क्वेश्चन डिफरेंट कंसेप्ट्स को यूज कर रहा है। अब देखो cos square A minus sine square A का वैल्यू कितना होगा, जहाँ ए क्या है एक्यूट एंगल है, तो cos square A minus sine square. अच्छा ये एक्यूट एंगल नहीं होगा तो क्या ये फॉर्मूला लागू नहीं होगा, मुझे बताना तो थोड़ा क्या लगता है, एक्यूट एंगल अगर नहीं होता है एंगल ए तो क्या ये नहीं, ये फॉर्मूला लागू नहीं होगा? यहाँ पर क्या होगा cos two A, cos two A का एक फॉर्मूला ये भी तो होता है ना, cos square A minus sine square A, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा two times cos two A, यानी कि मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ cos two A is equal to कितना हो जाएगा वन बाई टू। अच्छा cos two A is equal to one by two, यानी कि और cos two A is equal to किस एंगल पे, किस एक्यूट एंगल पे, सॉरी किस एक्यूट एंगल पे कॉस का वैल्यू वन बाई टू होता है, तो मुझे पता है कि कॉस कितना डिग्री पे, सिक्सटी डिग्री पे, यानी कि यहाँ से क्या आ जाएगा two A is equal to sixty degree. क्यों? क्योंकि दोनों तरफ कॉस सेम फंक्शन है और दोनों सेम है, इसका मतलब इसके अंदर का जो वैल्यू है वो, वो हो सकता है डिग्री में हो, यहाँ मैंने डिग्री में लिया है तो यहाँ डिग्री में आएगा, रेडियन में करना होता तो रेडियन में मैं आंसर लेके आता, तो यहाँ से क्या हो जाएगा A is equal to thirty degree. Okay, तो क्या पूछ रहा था, वैल्यू ऑफ ए नहीं पूछ रहा था बल्कि साइन स्क्वायर ए का वैल्यू पूछ रहा था। ओके, तो साइन स्क्वायर ए का वैल्यू पूछ रहा है, तो यहाँ से आप देख लो तो साइन ए कितना हो जाएगा, यानी तो यानी साइन ए कितना, साइन थर्टी डिग्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है। साइन थर्टी डिग्री कितना होता है, sine thirty degree one by two. Okay, तो साइन स्क्वायर थर्टी डिग्री कितना हो जाएगा वन बाई फोर, यही क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, यही ना होगा ना, क्योंकि हमसे साइन स्क्वायर ए का वैल्यू पूछ रहा था, हमें ये दिया हुआ था, तो मैंने इससे दो डिफरेंट कंसेप्ट्स का यूज किया, मैं यहाँ तक पहुँचा, उसके बाद मैंने साइन ए वगैरह का जो भी साइन स्क्वायर ए का वैल्यू पूछ रहा था, ए का वैल्यू निकाला, उसको पुट कर दिया साइन स्क्वायर ए में, और मैंने यहाँ पर आंसर वन बाई फोर हमारा आ गया। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भी क्या हो गया, सॉल्व हो गया। कंसेप्ट हैं छोटे छोटे हैं, लेकिन आपको इसको बनाना चाहिए ताकि आपको फॉर्मूला याद हो जाए, आपको पता चले। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या पूछ रहा है, sine A minus cos A का whole square plus sine A plus cos A का होल स्क्वायर। तो ये देखो तो कहीं याद आ रहा है, ये ए माइनस बी का whole square plus A plus B के होल स्क्वायर पर है ये, ठीक है। देखो बताता हूँ क्या है क्वेश्चन नंबर, साइन पूरा लोग sine A minus cos A का होल स्क्वायर प्लस है बीच में ना, प्लस है A plus sine A plus cos A का होल स्क्वायर, इसी का वैल्यू पूछ रहा है ना। अब ध्यान दो, हालांकि ए के बारे में कुछ लिखा नहीं है कि एक्यूट एंगल है क्या है, जो भी हो, लेकिन ए एक डिफाइंड एंगल है। और यहाँ पर ध्यान दो, अगर साइन ए कोई स्मॉल ए मान लेते हैं, कॉस ए को स्मॉल बी मान लेते हैं, तो ये क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस A plus B का होल स्क्वायर <clears throat> क्या फॉर्म में आ गया। और मैंने बताया था कि इस सब का फॉर्मूला आपको पता भी है, और मैंने तो पॉलिनोमियल्स के चैप्टर में डिराइव भी किया था कि ए प्लस बी के होल स्क्वायर क्यों A square plus B square plus two A B ही होता है, है ना। इसके एग्जाम्पल देके बताया था, ज्योमेट्री से भी बताया था, अलजेब्रिकली तो आसान है, ज्योमेट्री से भी बताया था। तो इसका आंसर क्या होता है, two times A square plus B square होता है। क्यों? क्योंकि माइनस टू ए बी यहाँ से जो आएगा और यहाँ से क्या आएगा प्लस टू ए बी, तो माइनस टू ए बी और प्लस टू ए बी क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से A square plus B square और यहाँ से A square plus B square, तो two A square plus two B square और टू कॉमन ले लेंगे तो two times A square plus B square ये आ जाता है। तो मैं डायरेक्ट यहाँ लिख रहा हूँ two times sine square A plus cos square A. अब देखो यही तो मजेदार है, मुझे एक चीज और पता है कि sine square A plus cos square A क्या होता है, वन होता है। अब ऐसा नहीं कि कोई जिद करने लगे नहीं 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 मैं तो पढ़ा था कि sine square theta plus cos square theta ही वन होता है। अरे भैया तो थीटा की जगह कोई दूसरा एंगल ये मान लेते हैं, लेकिन दोनों एंगल तो सेम ही है ना, तो ये भी तो वैल्यू वन ही होगा ना। अरे बस समझ, तो ज्योमेट्री में यही होता है कि यूज होते रहता है फॉर्मूला, और काफ़ी सिंपल बहुत प्यारा सा ये आपका आंसर आ जाएगा यहाँ पर इज इक्वल टू, तो टू टाइम्स वन कर दे, यानी कि हमारा वैल्यू क्या आ गया टू। बहुत सिंपल सा हमारा, लेकिन बहुत ब्यूटीफुल ये आंसर टू हमारा आंसर हो गया, यानी कि इस पूरे का वैल्यू क्या है टू है। ओके सो अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे। क्या पूछ रहा है, ए प्लस बी सिक्सटी डिग्री दिया हुआ है, then the value of sine A into cos B plus cos A into sine B. ठीक है, क्या दिया हुआ है एक तरफ ए प्लस बी क्या दिया हुआ है सिक्सटी डिग्री दिया हुआ है, तो हमसे पूछ रहा है कि sine A into cos B plus cos A into sine B का वैल्यू बताओ। अच्छा ये याद है ये किसका फॉर्मूला होता है, याद है कुछ? ये होता है साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है। जब हम कंप्लीमेंट्री एंगल, जब हम कंपाउंड एंगल्स का पढ़ रहे थे ना, कंपाउंड एंगल्स पता है ना कि sum of more, sum of two angles और मोर देन टू एंगल्स को कंपाउंड एंगल्स कहते हैं। तो जब भी हम trigonometric function of compound angles पढ़ रहे थे तो वहां पर हमने फार्मूला <coughs> सॉरी ये सब बताया था। तो हमें इसका वैल्यू चाहिए, लेकिन ये इसके बराबर होता है, यानी मैं इसका वैल्यू निकाल लूँ तो इसका वैल्यू निकल जाएगा, यानी मुझे बस इसका वैल्यू चाहिए इस आर एच एस का। लेकिन एक चीज़ दिया हुआ है sine A plus B sixty degree दिया, sorry A plus B sixty दिया हुआ है, यानी कि मैं इसको यहाँ लिखूँ ए प्लस बी की जगह सिक्सटी डिग्री रख दूँ, ओके, और साइन सिक्सटी डिग्री कितना होता है रूट थ्री बाई टू, यानी कि हमारा आंसर आ गया, यानी कि लंबा सा जो लिखा हुआ था sine A into cos B plus cos A into sine B, इसका आंसर क्या आ गया रूट थ्री बाई टू हो गया। हो गया इसका answer root three by two हो गया। क्यों? क्योंकि इस पूरे का value sine A plus B होता है और A plus B sixty degree ये भी गिवन है, ये क्या है गिवन है ऐसे, ठीक है, मैंने अपने से नहीं लिया। तो ए प्लस बी की जगह सिक्सटी डिग्री पुट कर दिया तो ये क्या हो गया रूट थ्री बाई टू, तो हमारा आंसर क्या हो गया रूट थ्री बाई टू। अब आगे चलते हैं।
Question number 15, in triangle ABC the value of cos A minus B minus cos C. Okay, तो ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। तो ट्रायंगल है तो आपको पता नहीं कि ट्रायंगल अगर ए बी सी है मान लो, तो पता नहीं कि एक ट्रायंगल का तीनों सम जो एंगल का सम होता है वो क्या होता है, 180 डिग्री होता है। क्या होता है, पाई, पाई लिख देता हूँ, कोई दिक्कत है, मैं रेडियन में लिख रहा हूँ, यहाँ पर 180 भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं सर्कुलर सिस्टम में लिख रहा हूँ एंगल को, मैं सेक्साजेसिमल में अभी नहीं लिख रहा हूँ, लेकिन चलो देखते हैं। अब बताओ तो हमसे क्या पूछ रहा है, cos A minus B minus cos C का वैल्यू पूछ रहा है ना, यानी कि जो भी हमारा आंसर आएगा वो, वो एंगल ए बी और या सी के टर्म में आएगा, ठीक है, यही पूछ रहा है ना, ठीक है। तो अब बताओ, लेकिन हमें एक चीज पता है, A plus B plus C is equal to pi, pi 180 degree ना, लेकिन मैं यहाँ पर सेक्साजेसिमल में न लिख के एंगल के मेजर को मैं किसमें लिख रहा हूँ, सर्कुलर में। तो यहाँ से सी का वैल्यू कितना आ जाएगा, pi minus A plus B आ जाएगा, हो जाएगा। इस सी के वैल्यू को मैं इसमें पुट कर दे रहा हूँ, देखो तो cos A minus B minus cos C की जगह क्या लिख दूं, एंगल सी के जगह ये लिख दूं pi minus A plus B लिख दूं, बोलो हो गया। अब बताओ ये क्या है, cos pi minus A plus B को मान लेते हैं थीटा, तो ये क्या है, कॉस पाई माइनस थीटा ही तो है ये चीज, और कॉस पाई माइनस थीटा कितना होता है, माइनस कॉस थीटा, ये पढ़ना है, ठीक है, हालांकि इसमें इस चैप्टर में दिया हुआ है। तो ये क्या हो जाएगा, कॉस ए माइनस, और भी कई तरीके से इसको बना सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus minus cos A plus B, यही हो जाएगा ना, और माइनस माइनस प्लस, तो cos A minus B plus cos A plus B हो गया, ये चीज हो गया। अब देखो कॉस ए माइनस बी कितना होता है, cos A into cos B plus, ठीक है, माइनस नहीं, plus sine A into sine B. Okay, इसको थोड़ा सा मैं नीचे ही रखता हूँ। ओके, और कॉस ए प्लस बी क्या होता है, cos A into cos B minus sine A into sine B. तो plus sine A into sine B और minus sine into sine B cancel हो जाएगा, तो क्या बचेगा, cos A into cos B plus cos A into cos B, यानी 2 times cos A into cos B, हमारा ये क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ओके, तो यानी कि किसी भी ट्रायंगल में अगर ये इसका वैल्यू पूछे cos A minus B minus cos C, ये कॉस सी है, कोई एंगल है, ओके, इसका वैल्यू पूछे तो क्या होता है, 2 times cos A into cos B. Okay, तो यहाँ तक मैंने इसको बनाया है। क्वेश्चन नंबर 16 को देखते हैं। A B C is a right triangle, right angle at A, then tan A B into tan C. ठीक है, तो कह रहा है कि ए बी सी कोई राइट एंगल ट्रायंगल है और एंगल ए पे ये राइट एंगल है, है ना, ये चीज जरूरी है, ये नहीं कि यहाँ से ए ए लिखना शुरू कर दिए तो ए बी सी, ठीक है। ए पर क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है, देखो ए पर क्या है, राइट एंगल ट्रायंगल है। तो हमसे क्या पूछ रहा है, tan B into tan C का वैल्यू पूछ रहा है। सबसे पहले पता करो कि क्या पूछ रहा है ना, बराबर वाट, ठीक है। तो एक चीज बताओ, angle A plus angle B plus angle C क्या होगा, 180 डिग्री होगा, बोलो। ठीक है, पाई भी लिख सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पाई नहीं लिख रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, मैंने सेक्साजेसिमल में इस एंगल के मेजर को लिखा है। अगर मैं इसको सर्कुलर सिस्टम में लिखता तो रेडियन के टर्म्स में यहाँ पाई लिखता, पाई रेडियन, ठीक है। लेकिन ये एंगल ए कितना है, 90 डिग्री, तो यानी बी प्लस सी कितना हो जाएगा, तो एंगल ए 90 डिग्री है, तो अगर ये L H S L H S में जाएगा तो 180 माइनस 90 डिग्री हो जाएगा, 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री, यानी बी प्लस सी का एंगल कितना हो जाएगा, 90 डिग्री, यानी कि angle B plus angle C कितना है, 90 डिग्री के बराबर है। तो यहाँ से मुझे एक चीज पता चला कि एंगल बी प्लस सी कितने के बराबर है, 90 डिग्री के बराबर। ओके हो गया। तो दोनों तरफ टैन ले लेता हूं ना, तो टैन बी प्लस सी किसके बराबर हो जाएगा, टैन 90 डिग्री के बराबर। ओके, लेकिन टैन 90 डिग्री कितना होता है, इन्फिनिटी होता है ना, इन्फिनिटी होता है। तो यानी कि अच्छा tan A B plus C कितना होता है, tan B plus tan C, ठीक है, यहाँ पर बी है, upon one minus tan B into tan C बराबर क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी, या फिर इसको बगल में लिख दो नॉट डिफाइंड, है ना, नॉट इन्फिनिटी या फिर नॉट डिफाइंड, जो भी दोनों में से लिख सकता हो, इन्फिनिटी और नॉट डिफाइंड जो भी लिख सकते हो। ऐसा कब होता है, कोई फ्रैक्शन इन्फिनिटी कब होता है, जब उसका डिनोमिनेटर क्या हो, डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या हो, जीरो हो जाए, है ना, डिनोमिनेटर टेंड्स टू जीरो। जब उसका जो डिनोमिनेटर है इस फ्रैक्शन का, इस जो फ्रैक्शन है ना, इसका जब डिनोमिनेटर जीरो की ओर जाने लगे, जीरो की ओर, या फिर जीरो वैल्यू हो जाए, है ना, जीरो की ओर जाने लगे या जीरो को अप्रोच करे, एकदम जीरो के करीब हो, तो ये पू-, ये पूरे फ्रैक्शन का क्या वैल्यू होता है, इन्फिनिटी या फिर नॉट डिफाइंड, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका जो हमारे पास क्या है, वन माइनस जो डिनोमिनेटर है उसको हम डील करते हैं, tan B into tan C किसको अप्रोच करेगा, जीरो को, यानी लग, ये जीरो के बराबर है, है ना, समझ रहे हो, अप्रोच करना मतलब जीरो के बराबर ये पहुंच चुका है, बहुत करीब है, इतना करीब है कि ये जीरो ले लिया मैंने इसका वैल्यू। आ रही हो समझ में बात, ये, ये डिनोमिनेटर का वैल्यू इतना करीब है जीरो के कि एकदम मैंने इसका वैल्यू जीरो ही ले लिया है। ये ऐसा है zero point zero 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 one, ये इस तरह से जीरो को अप्रोच कर रहा है। तो ये इतना बड़ा लिखने से या इस तरह से लिखने से है ना कि इसको जीरो ही लिख दे, है ना, क्योंकि ये जीरो के बहुत करीब है। तो इसीलिए यहाँ से क्या आ गया, tan B into tan C का वैल्यू कितना आ गया, वन आ गया, आ गया। या तो tan B into tan C को इधर लेके आ जाओ या फिर वन को उधर ले जाओ, जो भी करा tan B into tan C को मैं L H S L H S में ले गया, तो यहाँ पर हमारा आंसर हो गया tan B into tan C का आंसर क्या हो गया। तो यहाँ पर एक कंसेप्ट किसका यूज कर रहा था कि आपको देख रहा था कि आपको क्या पता है कि इस बारे में कि कोई फ्रैक्शन जब नॉट डिफाइन होता है, इन्फिनिटी होता है, तो उसका डिनोमिनेटर क्या होता है, जीरो को अप्रोच करता है और इतना करीब होता है जीरो के कि वो डिनोमिनेटर का वैल्यू जीरो ही हो जाता है। तो वहां से ये value tan B into tan C का निकलेगा, तो हमारा आंसर हो गया tan B into tan C का वैल्यू वन हो गया। अब आते हैं, तो एक थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था, सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर हो गया। Seventeen question, tan A plus B is equal to root three, sine A is equal to one by root two, then the value of B in radians. Okay, तो टेन ए प्लस बी कितना दिया हुआ है, रूट थ्री दिया हुआ है। अच्छा, रूट थ्री किस, कौन सा ऐसा एक्यूट एंगल है टेन में जिसका वैल्यू रूट थ्री होता है, तो टेन सिक्सटी डिग्री का होता है ना। इसका मतलब ये हुआ यहाँ से this implies A plus B का वैल्यू क्या हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री। क्यों? क्योंकि दोनों, दोनों इक्वल है H S R H S और दोनों तरफ टेन फंक्शन है, इसका मतलब अंदर का जो वैल्यू है एंगल का वो भी इक्वल होगा ना, तो A plus B sixty degree. एक, लेकिन एक चीज और हमें दिया हुआ है कि sine A is equal to one by root two दिया हुआ है, तो sine A is equal to one by root two यानी कि sine one by root two कब होता है, साइन पैंतालीस degree one by root two होता है, यानी कि ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, फोर्टी फाइव डिग्री। तो ए जब फोर्टी फाइव डिग्री है तो यहाँ मैं ए का वैल्यू पुट कर दूँ, forty five degree plus B is equal to कितना, सिक्सटी डिग्री, यानी कि यहाँ से क्या हो जाएगा B is equal to fifteen degree है ना, B is equal to fifteen degree. अच्छा, रेडियंस में पूछ रहा है तो बी फिफ्टीन डिग्री में किस में आया, सेक्साजेसिमल में, तो रेडियंस में पूछ रहा है तो, तो रेडियंस में पूछ रहा है तो आपको पता है ना कि एक डिग्री में आपका two pi by three sixty radian होता है, तो पंद्रह डिग्री में अगर पूछ रहा है तो पंद्रह डिग्री में अगर पूछ रहा है तो two pi by three sixty into पंद्रह कर देंगे, इतना रेडियन हमारा क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। तो पंद्रह दूनी तीस और पंद्रह चौके साठ और दो बारह, यानी कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, यानी कि पंद्रह डिग्री किसके बराबर है, पाई बाई ट्वेल्व रेडियन के। ठीक है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। रेडियन में पंद्रह डिग्री लिख के मत चला जाना, रेडियन में पूछ रहा था। ठीक है, तो डिग्री को मैंने रेडियन बदल लिया, मैंने पहले ही क्लास में बताया था कि कैसे डिग्री को रेडियन बदलते हैं और रेडियन को डिफाइन भी किया था। अब आते हैं एटीन क्वेश्चन नंबर पे। In triangle ABC length of three side A B, B C and C are twenty eight centimetre, ninety six centimetre and hundred centimetre respectively, find the value of cos C. Okay, तो हमारा कौन सा क्वेश्चन नंबर है एक बार देख लेता हूँ, एटीन क्वेश्चन नंबर है।
देखो 18 क्वेश्चन नंबर में मैं इसे क्यों राइट एंगल ट्रायंगल बना रहा हूँ, देखो मैं प्रूफ कर दूंगा इसको क्यों। ये जो ट्रायंगल दिया हुआ है, लिखा तो नहीं है कि राइट एंगल ट्रायंगल है, लेकिन ये पक्का राइट एंगल ट्रायंगल है। अभी बताता हूँ कैसे। देखो ए बी सी, ठीक है, ए बी कितना दिया हुआ है 28 सेंटीमीटर, ठीक है, बी सी कितना दिया हुआ है 96 सेंटीमीटर और ए सी कितना दिया हुआ है 100 सेंटीमीटर। ये पक्का राइट एंगल ट्रायंगल है। देखो, अच्छा देखो, अगर कोई एंगल राइट एंगल ट्रायंगल नहीं दिया हुआ है लेकिन अगर उसका साइड दिया हुआ है तो हम क्या प्रूफ कर सकते हैं अगर क्यों राइट एंगल ट्रायंगल हो, अगर ऐसा कोई सिचुएशन, तो कैसा सिचुएशन, अगर ये हाइपोटेनस जो हमारा पाइथागोरस थ्योरम को अगर फुलफिल करता है तो ये राइट एंगल। अगर A B square plus B C square is equal to A C square हो जाए तो क्या ये ट्रायंगल राइट एंगल ट्रायंगल नहीं होगा? होगा, पक्का होगा। अगर ऐसा होता है तो होता है ना, बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर अगर हो तो ये पक्का राइट एंगल ट्रायंगल होगा। और मैंने मन में ही कैलकुलेट कर लिया। देखो एक बार देखते हैं, चेक करते हैं, चेकिंग चेक करते हैं। ए बी का स्क्वायर कितना होगा, 28 का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर आपका 96 का स्क्वायर है ना, ये कितना होगा। हम पहले किसे चलते हैं, एल एच एस को देखते हैं, एल एच एस को देखते हैं। तो एल एच एस तो अठारह जो ये सात सौ चौरासी हो जाएगा और छियानवे छियानवे तो कर ही लेता हूँ यहीं पर, छः सौ छत्तीस के छः हाथ में तीन, नौ छः चौवन और नौ छः चौवन, तो चौवन चौवन कितना हो जाएगा हमारा, चार चार आठ, पाँच पाँच दस, और पाँच पाँच दस, ठीक है, एक यहाँ हो जाएगा ग्यारह, नौ नौ इक्यासी और ग्यारह कितना हो जाएगा दो आठ एक नौ बानवे, ठीक है, तो नाइन टू वन सिक्स, तो छः चार दस, आठ नौ एक दस, सात नौ है ना, इतना हो जाएगा। ये कितना आ गया, ये आपका इतना क्या आ गया सेंटीमीटर आ गया। आर एच एस कितना है, आर एच एस देखो, आर एच एस तो हंड्रेड का स्क्वायर, हंड्रेड सेंटीमीटर का है ना, ये सेंटीमीटर स्क्वायर आ गया। आर एच एस कितना हो गया, एक चार जीरो ना सेंटीमीटर स्क्वायर। तो L H S is equal to क्या हो गया, आर एच एस। इसका मतलब हाइपोटेनस सॉरी पाइथागोरस थ्योरम को क्या कर रहा है, ये फुलफिल कर रहा है। इसका मतलब ट्रायंगल ए बी सी क्या है, A B C triangle, triangle A B C, sorry triangle A B C, triangle को ऐसा लिखते हैं ना symbol, triangle A B C is a right angle, right angle triangle. और मैंने क्या बताया था कि जब भी आपको ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बत-, अ, लगाना हो किसी भी क्वेश्चन में, trigonometric ratio sine theta is equal to हम लिखते थे क्या, sine theta is equal to side opposite to angle theta upon hypotenuse, जो भी लिखते थे। तो ये सब चीज़ें केवल केवल राइट एंगल ट्रायंगल में ही होती हैं, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है।
है ना, ये किसी भी में नहीं लगा देंगे, ऑब्ट्यूज में नहीं लगा देंगे, एक्यूट में नहीं लगा देंगे। तो ये अच्छा हुआ कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, तब जाके हम चीज़ों को लगा सकते हैं, जो भी trigonometric रेशियो के जो फार्मूले होते हैं उनको लगा सकते हैं। तो वैल्यू ऑफ कॉस सी पूछ रहा है, तो कॉस सी ए सी यहाँ पर है, है ना। तो कॉस थीटा क्या होता है, तो सबसे पहले कॉस थीटा क्या होता है हमारा, बी बाई कॉस थीटा हम क्या लिखते हैं, side adjacent to angle theta upon hypotenuse. तो उसी तरह कॉस सी किस क्या लिखेंगे, side adjacent to angle C. तो कौन सा साइड एंगल सी के एडजेसेंट है, ये बी सी है, देख रहे हो ना। तो cos C is equal to B C upon hypotenuse, तो अनचेंज रहता है, हाइपोटेनिस कौन रहता है किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में, वह साइड जो 90 डिग्री के क्या हो अपोजिट हो। तो 90 डिग्री अपोजिट कौन सा साइड है, ए सी है, तो बी सी अपॉन ए सी। आ रहा है समझ में, ठीक है। अगर यही कॉस ए पूछ देता कि कॉस ए का वैल्यू बताओ, कॉस सी का नहीं, तो कॉस ए का वैल्यू क्या लिखते हैं हम लोग, तो हम side up side adjacent to angle A, तो एंगल ए का एडजेसेंट कौन सा साइड हो जाता है, ए बी, ये वाला साइड हो जाता है, समझ रहे हो, ए बी अपॉन हाइपोटेनिस कौन है, ए सी, वो तो जस्ट का तस रहेगा, समझ में ना। तो ये चीज फर्क समझो, ये नहीं कि cos theta is equal to क्या लिखो, बेस बटा हाइपोटेनिस, लेकिन बेस क्या, बेस तो बदल जाएगा ना, जब हम एंगल को बदलेंगे तो बेस बदलते रहेगा, इसीलिए हम क्या लिखते हैं, एडजेसेंट पढ़ते हैं, ठीक है, बेस मत कहना, एडजेसेंट टू the that angle. तो यहाँ पर बीसी कितना हो गया हमारा, 96 अपॉन ए सी 100 हो गया। तो इसको 4 से तुम कर सकते हो, 25 चौके 100, चार दूनी आठ, चार चौके सोलह, यानी twenty four by twenty five, यानी कॉस सी का वैल्यू क्या हो गया, twenty four by twenty five. Notice कर रहे हो, ये जो वैल्यू है ये 0 से 1 के बीच में है, समझ रहे हो, क्योंकि कॉस थीटा का वैल्यू, ठीक है, कॉस थीटा का वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में ही होता है। कॉस का वैल्यू कभी भी 1 से बड़ा नहीं होगा या माइनस वन से छोटा नहीं होगा। आ रहा है समझ में, कॉस थीटा का जो भी वैल्यू है, तो ये सही भी है ना, देख रहे हो twenty four by twenty five है। ये हो गया। क्वेश्चन नंबर 19 देखते हैं। <clears throat> 19 में क्या है, sine A equal to cos B and where A and B are acute angles then A plus B क्या होगा। तो आप पता था ना कि साइन ए और बराबर कॉस बी है, ठीक है, कॉस बी दिया हुआ है, ठीक है, और ए और बी क्या है, एक्यूट एंगल है, एंगल ए और बी क्या है, एक्यूट एंगल, यानी 0 से 90 डिग्री के बीच। तो वह कौन सा एंगल है जिस पर, वह कौन सा ऐसा एक्यूट एंगल है जिस पर साइन थीटा और कॉस थीटा, मतलब साइन थीटा, साइन और कॉस बराबर होते हैं, ठीक है, वह कौन सा ऐसा एंगल है। एक तो तरीका है कि आप इसको दोनों को चेंज कर दो, है ना, यहाँ से ए इज इक्वल टू जो भी हो अब, लेकिन हमें पता है कि ए और बी में कौन ऐसा ए बराबर 45 डिग्री हो जाए और बी बराबर भी अगर 45 डिग्री हो जाए तो हमको पता है ना कि साइन 45 वन बाई रूट टू होता है और कॉस 45 भी वन बाई रूट टू ही होता है, और 45 डिग्री एक्यूट एंगल है भी, है ना, 0 से 90 डिग्री के बीच में है। इसका मतलब ए भी कितना है, 45 डिग्री है और बी भी 45 डिग्री है, यानी ए प्लस बी क्या हो गया, 45 पर 45 कितना हो गया, 90 डिग्री हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। ये तो पता ही है ना, ये तो सिंपल सा है।
ओ भाई यहाँ तो ख़त्म हो गया, ये पेज ही ख़त्म हो गया, कोई नहीं। यहाँ पर एक लास्ट हमारा क्या twenty question number, A B C J right isosceles triangle, right angle at B, then sine square A plus cos square C, ठीक है। तो साइन स्क्वायर ए प्लस को कहीं जगह बचा हुआ है, यहाँ कहीं नहीं बचा हुआ है क्या, इधर देखता हूँ, सारा ही जगह थी हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा जगह बचा हुआ है तो यहाँ पर बना देता हूँ। तो ट्वेंटी क्वेश्चन नंबर में क्या दिया हुआ है कि isosceles right angle isosceles triangle है और बी पर राइट एंगल है, तो ए बी सी यानी कि ए बी बराबर बी सी होगा, क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, ट्रायंगल के दो साइड्स बराबर होते हैं, तो हाइपोटेन्यूज तो सबसे बड़ा है, तो ऐसा तो कभी होगा नहीं कि ए बी बराबर ए सी हो जाए या बी सी बराबर ए सी हो जाए, क्योंकि ए सी हाइपोटेन्यूज और हाइपोटेन्यूज लॉन्गेस्ट साइड होता है किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल में। इसका मतलब ए बी और बी सी ही बराबर होंगे, ठीक है। और ये नब्बे डिग्री, और एक ये भी प्रॉपर्टी पढ़ा है हमने, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, angle A plus angle B plus angle C, तो हमने एक सौ एक सौ अस्सी डिग्री जानते ही हैं, लेकिन यहाँ से बी बराबर नाइन्टी डिग्री है, यानी ए प्लस सी बराबर क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा, समझ रहे हो। ए प्लस सी क्या हो जाएगा, नाइन्टी डिग्री हो जाएगा। लेकिन आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो ए बी बराबर ए सी भी है, और आपको पता है ना कि इक्वल साइड में इक्वल एंगल प्रोजेक्ट होता है, इक्वल साइड जब होते हैं तो इक्वल एंगल प्रोजेक्ट होता है। तो जब ए बी बराबर बी सी है और तो इसका मतलब ये हो गया कि एंगल ए बराबर भी एंगल सी होगा, ठीक है। इसका मतलब एंगल ए प्लस और सी के जगह भी एंगल ए लिख सकते हैं बराबर नब्बे डिग्री, यानी कि एंगल ए बराबर फोर्टी फाइव डिग्री और एंगल सी बराबर भी 45 डिग्री। क्यों? क्योंकि दोनों साइड सेम है। तो जब साइड सेम होते हैं ना किसी ट्रायंगल में, तो उस साइड के जो रेस्पेक्टिव एंगल है ना वो भी सेम होते हैं। तो जो ए बी ये जो एंगल बना रहा है ना एंगल ए, और ये बी सी जो बना रहा है एंगल सी, ये दोनों बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ए बी बराबर बी सी है। क्यों? क्योंकि आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ये एक प्रॉपर्टी होता है ट्रायंगल में जो पढ़ना होता है, क्लास नाइन में शायद पढ़ना है ज्योमेट्री में। तो हमारा क्या हो गया यहाँ पर, हमसे क्या पूछ रहा है, sine square A plus cos square C. तो साइन स्क्वायर ए कितना हो जाएगा, साइन ए तो वन बाई रूट टू हो जाएगा, तो sine square A one by two और कॉस स्क्वायर सी यानी कॉस फोर्टी फाइव डिग्री यानी वन बाई रूट टू, उसका स्क्वायरिंग कर लेंगे तो वन बाई टू यानी वन हो जाएगा। हमारा आंसर क्या हो जाएगा, sine square A plus cos square C का वैल्यू वन हो जाएगा। ये हमारा आंसर हो जाएगा। और भी तरीके से बना सकते हैं इसको, सी का वैल्यू अगर क्या कर दें नाइन्टी डिग्री माइनस ए कर दें तो क्या हो जाएगा, टू साइन स्क्वायर ए, <clears throat> लेकिन ए का वैल्यू अभी भी नहीं पता है, तो ये इसी से बनेगा, इस चीज़ से। सो इसका पीडीएफ मिल जाएगा और आगे शायद क्लास नाइन का केमिस्ट्री का पहला चैप्टर होगा। सो और फिर लेवल वन के भी इसमें क्वेश्चंस बनाए जाएंगे, वेरी शॉर्ट टाइप क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं जो भी बताना था इसमें, और बाकी level one, level two, level three आगे बनाया जाएगा। So thank you so much for watching this, have a great day ahead. ये हो गया।